Hello guys, welcome to forex salary channel और इस वीक के forex market analysis में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर हम वन बाय वन सभी पेयर्स को देखेंगे कि आने वाले हफ्ते में कौन कौन से सेटअप मिल सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि आने वाले हफ्ते में कौन सी न्यूज़ है जो पेयर्स को इंपैक्ट करेगी। अगर आप मेरी वेबसाइट पर जाएं forex salary connect dot com और यहाँ पर forex कैलेंडर सेक्शन में जाते हैं तो नेक्स्ट वीक जो रहेगा मोस्टली वो पीएमआई के नंबर रहेंगे। यूरो, जीबीपी सभी यूएसडी के ऊपर पीएमआई के नंबर आएंगे, जो कि परचेजिंग मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स रहता है, जो कि एक हाई इंपैक्ट न्यूज है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ट्यूसडे ऑनवर्ड्स ओजी के ऊपर आरबीआई की मीटिंग मिनट्स है, जिसका इंपैक्ट ओजी के ऊपर डेफिनेटली रहेगा। और यूरो के ऊपर जो इन्फ्लेशन के नंबर है वो भी यहाँ पर काफी मैटर करेगी कि उन्होंने ऑलरेडी इंटरेस्ट रेट को कट करना स्टार्ट कर दिया है। सेम कैट के ऊपर देखें, वहां पर भी इन्फ्लेशन के नंबर है जो कैट को वहां पर डायरेक्शन डिसाइड करेंगे कि उन्हें इंटरेस्ट रेट को बढ़ाना है या कम करना है। इसके अलावा आप देखें fomc की भी मीटिंग है जो काफी इंपैक्ट करती है यूएसडी के ऊपर। यूएसडी अब अभी आप देख रहे होंगे जो भी गेन किया था यूएसडी ने वो सभी यहाँ पर जो नंबर ठीक आने के बाद भी वो सारा गेन उसने लूज कर दिया। और उसके बाद आप देखते हैं फेड के जो चेयर है पावल, उनकी स्पीच है फ्राइडे। तो ये मेन इंपैक्ट न्यूज है जो आपको माइंड में रखनी है जब भी आप ट्रेड के लिए देखें। अब चलते हैं करेंसी स्ट्रेंथ में। करेंसी स्ट्रेंथ में देखें गाइस तो यहाँ पर आप देखेंगे नेक्स्ट वीक तो गोल्ड सबसे ज्यादा यहाँ पर स्ट्रेंथ में चल रहा है। आप देखेंगे जीबीपी, ओजी, एनजीडी ये मोस्टली आप देखेंगे स्ट्रेंथ में चल रहे हैं। सबसे ज्यादा वीकनेस आप देखेंगे यूएसडी, जिसका फायदा आपको गोल्ड या बाकी यूरो जीबीपी में आपको मिल रहा है। Swiss franc, Japanese and CAD अभी भी स्टिल डाउन चल रहे हैं। जापानीज में जस्ट जो स्ट्रेंथ आई थी वो थोड़ी अभी रिकवरी फेज में चल रही है। देखते हैं इसके बेस पे हमें क्या सेटअप मिल सकते हैं।
गाइज इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो फंडिंग प्रोवाइड करती है ट्रेडर्स के लिए जिनके पास फंड नहीं होते हैं। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं आप इनका बूट कैंप प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं जो कि लो कॉस्ट से आता है और यहाँ पर थ्री स्टेप में आप इसमें क्वालिफाई कर सकते हैं और फंडिंग ले सकते हैं। या फिर आपके पास मनी नहीं है, स्किल है, पर टू स्टेप प्रोग्राम आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। स्टेक थर्टी नाइन डॉलर से स्टार्ट होता है। और आप जैसे अपने लेवल को बढ़ाना चाहते हैं, जैसे एक वन स्टेप प्रोग्राम लेना चाहते हैं हाइपर ग्रोथ, तो आप इस प्रोग्राम को ले सकते हैं। तो अगर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा।
तो सबसे पहले अगर देखें गाइज हम यूएस डॉलर इंडेक्स में इसको यहाँ पर इस बार देखना चाहूंगा। अगर आप देखेंगे मार्केट पूरी तरीके से डाउन थी और यहाँ पर रेंज में चल रही थी। ये गेन जो किया था उसने लास्ट वीक उसको पूरा यहाँ पर इसने लूज कर दिया। हालांकि इतने बड़े कुछ नंबर नहीं थे जिसका इंपैक्ट यहाँ पर देखेंगे। अभी फिलहाल नीचे की जो सपोर्ट है हंड्रेड, अगर हम इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक कर देते हैं हम डाउन नीचे जाएंगे और ये दर्शाता है कि यूएसडी में वीकनेस रहेगी तो बाकी पेयर्स में आप स्ट्रेंथ देखेंगे। तो ये लेवल को हम यहाँ पर ऑब्जर्व रखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे अपने बाकी पेयर्स में ट्रेड करने के लिए। चलिए सबसे पहले चलते हैं हम गोल्ड।
गोल्ड लास्ट वीक मैंने आपको बताया था गाइज कि हम यहाँ पर इस लेवल पे हैं, इस लेवल को ब्रेक करें, रिटेस्ट करें, आप ऊपर की तरफ यहाँ पर मूवमेंट देखेंगे और टारगेट यहाँ पर प्रीवियस हाई को देख सकते हैं। मार्केट वहां पर गई, इवन दोबारा से आपको अपॉर्चुनिटी दी, मार्केट ने पुल बैक किया और इवन प्रीवियस हाई को भी ब्रेक करके हम ऊपर की तरफ जा चुके हैं। तो नेक्स्ट वीक गोल्ड में हम क्या देख सकते हैं, डेफिनेटली अगर आप देखें यूएसडी की वीकनेस का फायदा गोल्ड में डेफिनेटली आपको यहाँ पर मिल रहा है और जो वॉर सिचुएशन मिडल ईस्ट में चल रही है। तो अभी फिलहाल के लिए मैं कहूंगा कि मार्केट में कुछ भी पुल बैक आपको मिले इस सपोर्ट लेवल पर या even deep even lower time frame में आप जाकर देखें तो आप बाय की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर देख सकते हैं और स्टिल अप के लिए ही यहाँ पर जा सकते हैं। हम ऑल टाइम हाई पे हैं तो आप मिनिमम टारगेट यहाँ पर रख सकते हैं, पुल बैक के साथ वहां पर आप आउट हो सकते हैं। स्टिल जब तक हमारा लेवल 2435 ये ब्रेक नहीं होता, स्टिल आप यहाँ से अभी इसमें बाय की अपॉर्चुनिटी देखिए, ये लेवल ब्रेक हो तभी हम डाउन के लिए जाएंगे। तो अभी fomc की मीटिंग है, उसका क्या इंपैक्ट रहेगा और फिर हम मार्केट को यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे। नेक्स्ट पेयर यूरो यूएसडी, यहाँ पर भी मैंने आपको बताया था कि मार्केट में हम इस रेंज में चल रहे हैं। स्टिल आप यहाँ से बाय की ही अपॉर्चुनिटी देखिए, अगर ये लेवल ब्रेक हो तो हम ऊपर की तरफ टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं, अनलेस जब तक हम इस सपोर्ट को ब्रेक करें तभी हम डाउन जाएंगे। आप देखिए मार्केट यहाँ से स्टिल स्लोली स्लोली ऊपर की तरफ ही गई। मंडे वेबिनार में मैंने आपको बताया था कि ये मैंने ट्रेड लिया हुआ है जो लास्ट वीक से चल रहा था और मेरा भी यहाँ पर इसमें टारगेट प्रॉफिट हिट हुआ। तो स्टिल मार्केट यहाँ पर कंटिन्यूसली चल रही है। नेक्स्ट वीक यूरो यूएसडी में आप क्या देख सकते हैं, तो ट्रेंड आपका हाई है। अभी हम जो रेसिस्टेंस है इस लेवल से मार्केट एक बार पुल बैक दे चुकी है, पर स्टिल हम अभी अप के लिए ही यहाँ पर चल रहे हैं। फिलहाल अभी आप क्या देखेंगे, ये लेवल यहाँ पर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करती है तभी आप ऊपर की तरफ जाएंगे, टारगेट 1.12 देख सकते हैं, या फिर मार्केट इसी रेंज में रहे। ये लेवल ब्रेक हो तभी हम डाउन के लिए जाएंगे 1.078। नेक्स्ट पेयर जीबीपी यूएसडी, जीबीपी यूएसडी मैंने बताया था गाइस कि मार्केट में हम यहाँ पर सपोर्ट लेवल पे है, डबल बॉटम दे चुका है और ये ट्रेंड लाइन अगर ये ब्रेक होती है तो आप बाय के लिए यहाँ पर अपॉर्चुनिटी देखिएगा, या तो मार्केट यहाँ पर साइडवेज में रहे या ब्रेकआउट हो। आप देखिए मार्केट ने यहाँ पर गई, ब्रेकआउट दिया, दोबारा से नीचे आई और फिर कंटिन्यूसली रैली आपको दिया। तो एक अच्छा सेटअप जीबीपी यूएसडी में आपको मिला हो। तो नेक्स्ट वीक जीबीपी यूएसडी में आप क्या देख सकते हैं, क्योंकि जीबीपी यूएसडी में आप देखेंगे इन्फ्लेशन डाउन आई थी अनएक्सपेक्टेड, उसका फायदा यहाँ पर जीबीपी को हुआ और यूएसडी में भी यहाँ पर कंटिन्यूसली वीकनेस चल रही है, जिसका फायदा यहाँ पर जीबीपी को डबल इंपैक्ट मिल रहा है। और आप देखें बाकी पेयर के अगेंस्ट में जीबीपी काफी यहाँ पर रिकवरी कर रहा है। अभी फिलहाल के लिए अगर आपको यहाँ पर कुछ पुल बैक मिलता है डाउन के लिए 28656 इस लेवल के आसपास आप बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, 1.13 का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। और इस लेवल को ऑब्जर्व करेंगे कैसे मार्केट यहाँ पर रिएक्ट करती है। स्टिल इसको ब्रेक करें तो हम ऊपर जाएंगे, नहीं तो हम डाउन की मूवमेंट देख सकते हैं। Next pair aussie USD, aussie USD में भी देखिएगा तो हम कंटिन्यूसली अप के लिए ही चल रहे थे। यहाँ पर मैंने बोला था कि हम टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं 66451, मार्केट ने पुल बैक दिया और स्टिल अप के लिए मैंने बोला था अगर ये लेवल ब्रेक हो तभी आप डाउन यहाँ से देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे, स्टिल बाय की ही अपॉर्चुनिटी देखिएगा। और आप देखें मार्केट यहाँ से स्टिल अप के लिए ही चल रही है। अब नेक्स्ट वीक ऑजी यूएसडी में क्या देख सकते हैं, तो मार्केट का कंटिन्यूसली ट्रेंड अप के लिए ही यहाँ पर चल रहा है। प्रीवियस लेवल को भी हम यहाँ पर ब्रेक कर चुके हैं, हमारे रेसिस्टेंस जो है वो 67500 के पास है, तो स्टिल कुछ पुल बैक मिलता है, आप बाय के लिए ही जा सकते हैं। जब तक हमारा 65682 ये लेवल ब्रेक नहीं होता तभी हम डाउन के लिए जाएंगे, नहीं तो आप कोई भी पुल बैक आए या डीप पुल बैक आए आप इसमें बाय के लिए देख सकते हैं।
xauusd देखिए गाइस, तो ये पेयर काफी स्ट्रेंथ में था। यहाँ पर आप देखें मार्केट रेसिस्टेंस के पास गई। यहाँ पर मैंने लास्ट वीक बताया था कि मार्केट में इस लेवल पे है, कुछ भी पुल बैक मिले बाई कीजिएगा और टारगेट यहाँ तक देख सकते हैं। एग्जैक्टली आप देखें मार्केट गई वहां से डाउन। ये लेवल को मैंने बोला था ब्रेक करेंगे तो स्टिल हम इस यहाँ से भी बाई के लिए ही देखेंगे। अब नेक्स्ट वीक आप यहाँ पर क्या देख सकते हैं, तो मार्केट ने यहाँ पर शार्प पुल बैक दिया, डाउन सपोर्ट लेवल पे आई और मार्केट दोबारा से रिकवरी कर रही है। मैं कहूंगा स्टिल आपको कुछ पुल बैक मिलता है, यहाँ से बाई के लिए देख सकते हैं। टारगेट प्रीवियस हाई यहाँ तक देख सकते हैं। ये लेवल ब्रेक हो तो 61,431 यहाँ तक जा सकते हैं। जब तक हमारा 59,779 ये लेवल ब्रेक नहीं होता तब तक आप डाउन के लिए इसमें मत जाइए। Next pair USD CAD, USD CAD आप देखें तो कंटिन्यूसली डाउन चल रहा था। यहाँ पर मैंने बोला था अगर ये हमारा चैनल ब्रेक होगा तभी ऊपर की तरफ जाएंगे, नहीं तो हम डाउन की मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं और मार्केट कंटिन्यूसली डाउन जाए। आप देखें मार्केट स्लोली स्लोली यहाँ से डाउन के लिए ही चल रही है। तो नेक्स्ट वीक xauusd CAD में आप क्या देख सकते हैं, तो कैड के ऊपर नेक्स्ट वीक इन्फ्लेशन के भी नंबर हैं जो काफी इस पेयर को इंपैक्ट करेंगे। xauusd ऑलरेडी वीक चल रहा है जिसकी वजह से कैड में यहाँ पर फायदा मिल रहा है और मार्केट कंटिन्यूसली डाउन के लिए चल रही है। हमारे नीचे की टारगेट 136 है, कुछ भी पुल बैक मिला आप डाउन के लिए जाइए, अनलेस कैड के लिए कुछ वीकनेस नंबर आए, ये लेवल ब्रेक हो तभी हम ऊपर की तरफ जाएंगे। अगला pair guys xauusd Japanese yen, यहाँ पर भी मार्केट रिकवरी कर रही है। जो आप मैंने आपको बताया कि मार्केट में वैसे डाउन ट्रेंड है पर ये अभी रिकवरी फेज है। यहाँ पर हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख रहे थे, मैंने बोला था अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो तभी आप डाउन जाइए, नहीं गई मार्केट यहीं पर साइड पे बैठी रही, स्टिल यहाँ तक का टारगेट मैंने आपको बोला था। कुछ खास मूवमेंट हमें नहीं मिली, एक जस्ट पुश मिला था और वही फिर यहाँ पर रिकवरी करके मार्केट नीचे आ गई है। तो नेक्स्ट वीक आप यहाँ पर क्या देख सकते हैं, अगेन हमारे यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन देख रहे हैं, मार्केट दोबारा इसको सपोर्ट लेती है, स्टिल बाय के लिए जाते हैं तो 150 तक का टारगेट देख सकते हैं। ये लेवल को ऑब्जर्व करेंगे, अगर ब्रेक हो तभी हम ऊपर की तरफ जाएंगे और यहाँ पर अगर ये सपोर्ट लेवल ब्रेक होता है तभी हम डाउन के लिए जाएंगे। GB Japanese yen same pair xauusd की तरह ही यहाँ पर भी देखें कंटिन्यूसली अप के लिए चल रहा है। मैंने बोला था अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं होती है तभी आप डाउन के लिए जाइएगा, नहीं तो आप स्टिल बाई के लिए ही अपॉर्चुनिटी देखिएगा। पहला टारगेट मैंने आपको बोला था मार्केट एग्जैक्टली वहां पर पहुंच चुकी है। अब नेक्स्ट वीक आप यहाँ पर क्या देख सकते हैं, तो मार्केट ट्रेंड लाइन पर स्टिल यहाँ पर बनी हुई है। जब तक ये ब्रेक नहीं होता मैं कहूंगा लेवल भी आप यहाँ पर ऑब्जर्व करें, ये ब्रेक हो तभी आप डाउन के लिए जाइएगा, नहीं तो स्टिल अभी आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। लास्ट पेयर गाइस हमारा xauusd Swiss franc, यहाँ पर भी देखें तो एग्जैक्टली चैनल के अंदर मार्केट यहाँ पर चल रही थी, फिर साइडवेज और फिर ऊपर की तरफ। हमारा टारगेट जो था वो 87,751 था कि मार्केट वहां तक पहुंचेगी और एग्जैक्टली आप देखें मार्केट वहां पर गई है। अब नेक्स्ट वीक xauusd Swiss franc में आप क्या देख सकते हैं, मार्केट सपोर्ट लेवल पे बैठी हुई है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है, कुछ रिटेस्ट मिले तो आप यहाँ पर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, क्योंकि xauusd में ऑलरेडी वीकनेस चल रही है। हालांकि स्विस फ्रैंक में भी वीकनेस है, कुछ खास मूवमेंट यहाँ पर नहीं मिल रही है। जब तक मार्केट ये लेवल ब्रेक नहीं करती तभी आप शॉर्ट देखिए, नहीं तो आप कंटिन्यूसली स्टिल अभी बाय के लिए देख सकते हैं रेंज, ये लेवल ब्रेक हो तो 89 तक का टारगेट देख सकते हैं। तो गाइस ये मेरे हफ्ते का forex market analysis, आप अपनी एनालिसिस कीजिए और उसके बेस पे ही कोई ट्रेडिंग डिसीजन लीजिए। और हमारा मंडे लाइव वेबिनार रहेगा। इसके अलावा आप कोई पेयर को एनालाइज करना चाहते हैं या आपके कोई भी क्वेश्चन है forex से रिलेटेड या कोई भी सेटअप आप एनालाइज करना चाहते हैं, वहां पर हम देखेंगे। तो Monday live webinar link video के डिस्क्रिप्शन में है, जहां से आप फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर कर सकते हैं।